चैनल को सस्क्राइब कर ले और सस्क्राइब करने के बाद बगल में जो घंटे का आइकन है प्लीज आप असे जरूर दबाएं ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नॉटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नमरता बदोरिया इनलेन यूटूबर और आप सभी लोगों का मेरे यूटूब चैनल पर स्वागत है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अगर आपके कान में कातर घुच जाएं या आपको कातर काट ले तो आप कैसे उसका इलाज करेंगे इस गरेलू नुस्खे से यानी डाक्टर के पास तो आप जाएंगे ही लेकिन सबसे पहले आप घर में अपना ये इलाज कर ले यानी होम रेमेडी से इलाज कर ले उसके बाद आप डाक्टर को ज़रूर दिखा pesar कर कर कि क्योंकी उससे आपको क्या क्या आपके कान में नुकसान नहीं होगा बहुत सारी पोजीशन आ जाती है की कान में खर्णकजूरे घुश जाती है कातर घुश जाता है तो चलिए उसके निजात पाने के लिए हम क्या कर सकती है इस गरेली नुस्के से तो चलिए मैं आपको बताती हूँ तो यहाँ पर सबसे पहले खाली बाउल और इस में डालेंगे गुर्णगुना आप तुरंत इस गर्नोने पानी एस ग्रीओनि में इसको डाल करकरे अच्छे से घूलैने यानि नमकी एक भी फुटकी नहीं रहना चाहिये यानि एक को मेरे लाइक करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें टाकि उन्हें भी इस वीडियो से फाईदा मिल सकें तो दोस्तों यही आप एक उन्गुने पानी को इस नमक वाले पानी को तुरंफ इस कॉटन की मदद से इस तरीके देखे ये होता जैसे कान हो गया ये मैं अपने हाथों में दिखा रही हूँ अगर ये आज जैसे कान हो गया तो आप इस टाइब से कॉटन की मदद से इस पानी को ज्यादा से ज्यादा कान में डालें इस तरीके से और इस पानी के साथ वो कांतर बाहर आ जाएगा तो इससे होगा ये कि आपके कान में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि कांतर घुज जाएगा कान में तो हो सकता है कि आपके पर्दे में जो कान का पर्दा होता है वो बहुती ज़्यादा नाजुक होता है होगा यह कि कान आपका नुकसान से बच जाएगा यानि पर्दा कान का जो पर्दा है उसका नुकसान होने से बच जाएगा तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने कान के पर्दे को बचा सकते हैं और कानों में कोई भी नुकसान होने से आप बचा सकते हैं तो दोस्तों इस त तब तकली नमशका